बहुत मुझे मजबूर कर दिया। और ये मत सोचना कि किसी को रुला के तुम लोग कभी ज़िंदगी में खुश रहोगे, कभी खुश नहीं रहोगे। एक बात याद रखना।
देखिए, अभी रात के बजे हैं दस बज के तेरह मिनट और मैं वीडियो अभी शूट कर रही हूँ। बात ही कुछ ऐसा है, कुछ लोग मुझे बहुत परेशान कर रहे हैं, मुझे धमकी दे रहे हैं अलग अलग नंबर से कॉन्फ्रेंस कॉल करके, मैसेज करके, या तो यहाँ पे जो है सोशल मीडिया, वहाँ पे भी मुझे धमकी दे रहे हैं। तो देखो, तुम जो भी हो, मुझे मालूम है तुम फेक आईडी से मैसेज कर रहे हो, तो मैं जानती हूँ कि तुम कौन हो, ठीक है। ऑडियंस, मैं आप सभी को पूछना चाहती हूँ, जैसे अभी मेरे आठ हज़ार फैमिली होने वाले हैं, ठीक है, तो इनमें से क्या जो जितने भी बैड कमेंट करेंगे, मैं क्या सबको जानती हूँ? नहीं जानती हूँ ना। हम्म तो मैं तो सबका ठेका लेके नहीं रखी हूँ। और एक बात है, जो हैंग्री गोल्डी करके है, तो मैं इन्हें बिल्कुल भी नहीं जानती हूँ। मैं साइड में स्क्रीनशॉट भी आपको लगा दूंगी। देखिए, उन्होंने पहले मुझे कमेंट किया, नाइस दीदी, तो फिर मैंने उनको रिप्लाई किया, आप जो भी हो प्लीज़ किसी के बेबी या फैमिली को गलत वर्ड मत यूज कीजिए, क्योंकि सारा इल्ज़ाम मेरे ऊपर आ रहा है, जबकि मैं आपको जानती तक नहीं, ठीक है। मैंने उन्हें रिप्लाई किया है और आज वाले जो वीडियो मैंने डाला है उस पर मैंने उनका कमेंट को इसीलिए पिन किया है क्योंकि उन्होंने साफ साफ कहा है कि ना ही वो मुझे जानते हैं और ना ही मैं उन्हें जानता हूँ, ताकि सभी लोग आप लोग देखें। तो मैं नहीं जानती ये हैंग्री गोल्डी कौन है और क्यों आप लोगों को ऐसा रोस्ट कर रहे हैं। तो प्लीज आप लोग जो फेक आईडी बना के मुझे धमकी दे रहे हो ना, अगर इतनी आप लोगों में हिम्मत है ना तो डायरेक्ट आप उनसे लगिए, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है। मैं इतनी भी नीच नहीं हूँ। हाथ जोड़ के मैं बोल रही हूँ कि ठीक है, मैं अपना गलती मानी, मैं किसी का आंसू देख के चली गई, मुझे नहीं जाना चाहिए था। मैं आप लोगों के साथ, तुम लोगों के साथ मैं मिली, वो मेरी सबसे बड़ी भूल थी, ठीक है ना। और मैं तुम लोगों से नहीं सकूंगी, मैं हार गई हूँ तुम लोगों से। अपनी फैमिली के लिए अगर झुकना हार है तो ठीक है, तुम लोगों को जो समझना है समझो, मैं हार गई तुम लोगों से, ठीक है। तुम लोग बहुत पहुंचे हुए चीज हो। तो एक है जुनू मुर्मू करके, मुझे तो पता है तुम कौन हो, फेक आईडी तुमने बनाया हुआ है, ठीक है। मैं तुम्हें वहीं पे रिप्लाई करती, लेकिन तुमने शायद मैसेज डिलीट किया है, रिप्लाई का ऑप्शन नहीं आ रहा है। मैं साइड में स्क्रीनशॉट भी लगाते जाऊंगी, आप देखिएगा। वीडियो देखिए क्या लिखे हैं। आपका वीडियो देखते हैं रोज, अच्छा वीडियो बनाते हैं, ये सब झगड़ा में क्यों पड़ते हैं? मैं झगड़ा में नहीं पड़ी थी, स्टार्टिंग उन लोगों ने किया था, ठीक है। मैं रजनी सिमर लोग का बहुत बड़ा फैन हूँ, देख, देखता हूँ, मुझे उनका वीडियो बहुत अच्छा लगता है। मैं रजनी पूजा का सपोर्टर हूँ। प्लीज आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप इतनी अच्छी घर से हो, इतना अच्छा फैमिली, फिर आप क्यों ऐसा कर रही हो? मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, अगर तुम्हारे पास कुछ प्रूफ है तब तुम दो, ठीक है ना।
आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने सपोर्टर को समझा दीजिए, अगर वो नहीं सुधरेगा फिर आपका भी गंदा गंदा रोस्टिंग करूँगा मैं, बताइए। वो उनसे नहीं सक रहे हैं तो मुझे बोल रहे हैं कि अपना सपोर्टर को समझाइए। मेरे इतने सारे सपोर्टर हैं, मैं किन किन को जानूँगी कि कौन है, और सच में मैं उन्हें नहीं जानती हूँ, कोई इंस्टा पे भी बात नहीं होती है। जो है सीधा सोशल मीडिया में जो कमेंट बॉक्स है उसी पे मैंने उनसे बात की है और बोला है कि आप जो भी हो प्लीज़ ये सब मत कीजिए, क्योंकि मैं उनको पहले से जानता हूँ, उनका फ़ैन हूँ। आप अगर चाहते हो ऐसे कुछ नहीं हो, आपके सपोर्टर को बोलिए ऐसा वीडियो ना बनाए वो लोग के लिए। अगर वो नहीं सुनता है तो फिर मैं आपका गंदा रोस्टिंग करूँगा, बताइए। वो नहीं सुनता है तो फिर वो मेरा रोस्टिंग करेंगे। एक लड़की के लिए कुछ गलत हो हम नहीं चाहते हैं, उनसे बोलो ऐसा कुछ ना करे। तो बताइए फैमिली, ये लोग जो चाहते थे कि मैं हार मान जाऊं, मैंने हार माना, इनका रिकॉर्डिंग भी नहीं सुनाया, लेकिन ये अभी मुझे धमकी दे रहे हैं, पीछे पड़ गए हैं, ठीक है। तो देखिए एक बात, मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हो गई हूँ, ठीक है। देखिए मेरी बेटी है यहाँ पे सोई है, जो कि मुझे अपने जान से भी बहुत ज़्यादा प्यारी है, ठीक है ना।
तुम लोगों ने बहुत मुझे मजबूर कर दिया, और ये मत सोचना कि किसी को रुला के तुम लोग कभी ज़िंदगी में खुश रहोगे, कभी खुश नहीं रहोगे, एक बात याद रखना। और मुझे धमकी मत दो, ठीक है ना। ये मेरी बेटी सोई है, और आपको पता है एक माँ के लिए बच्चा कितना इम्पोर्टेंट रहता है, ठीक है। मेरी बेटी का कसम खा के मैं कहती हूँ, मैं एंग्री गोल्डी को नहीं जानती हूँ। तो ये भी तुम लोगों को नाटक लगेगा तो ठीक है, लेकिन मेरे आंसू वो नाटक नहीं है। मैं नहीं जानती एंग्री गोल्डी को, जो जो तुम लोगों को बैड कमेंट कर रहा मैं उन किसी को नहीं जानती हूँ। तो प्लीज मुझे बख्श दो, मैं हार गई हूँ तुम लोगों से, मेरा पीछा छोड़ दो, मुझे धमकी मत दो तुम लोग, ठीक है ना। गलती मेरी थी जो तुम लोगों के साथ में मिली और अपना गलती मैं मानती हूँ। इतना भी मुझे मजबूर मत करो। अपनी जिंदगी में मैं अभी जैसी हूँ, तुम लोगों को मैंने रिप्लाई किया नहीं किया ना, खुश हूँ अपनी जिंदगी में अपनी फैमिली के साथ। तुम लोगों को फैमिली का मायने नहीं मालूम ना, लेकिन मुझे मालूम है, ठीक है। तो अपनी फैमिली के साथ मुझे चैन से रहने दो, मुझे धमकी के धमकी मत दो। जो तुम लोगों को बैड कमेंट कर रहा तुम लोग उसके साथ जो करो, रोस्टिंग करो, जो करो, लेकिन प्लीज मुझे धमकी मत दो, मेरा पीछा छोड़ दो। हाथ जोड़ के तुम लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ। और सबसे बड़ा प्रूफ, जान से प्यारी मेरी बेटी का मैंने कसम खाया है, एक माँ कभी झूठा कसम नहीं खाती है, ठीक है ना। तो उम्मीद करूंगी आज के बाद मुझे तुम लोग दूसरे दूसरे नंबर से फ़ोन भी नहीं करोगे और ना ही मुझे धमकी दोगे। मैं हार गई तुम लोगों से, ठीक है, नहीं सकूंगी तुम लोगों से, गलती हो गई।
तुम लोगों का भी बहुत से सपोर्टर है जो मेरे चैनल पे आके मुझे बहुत गंदा गंदा बैड कमेंट करते हैं। तो क्या मैं क्या तुम लोगों को पकड़ रही हूँ कि उन लोगों को समझाओ बोल के? नहीं ना। मैं उनका कमेंट को रिमूव कर रही हूँ, उन्हें ब्लॉक कर दे रही हूँ। तो इतनी से तुम लोगों को क्या समझ में नहीं आती है? इतना तो तुम लोग पढ़े लिखे हो ना हाँ? हाथ धो के मतलब मेरे पीछे पड़ गए यार तुम लोग तो। कोई बड़ा यूट्यूबर को पकड़ो जिससे तुम लोग को फ़ायदा हो।